नमस्कार दोस्तों, प्रश्न संख्या सामान्य इच्छा का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? सही जवाब आपके लिए रहेगा रूसो ने। अगला सवाल, घाटा बजट का अर्थ है कुल प्राप्ति एवं कुल खर्च में अंतर ही घाटा बजट कहलाता है। कुल कितना खर्च हुआ, कितना पुनः प्राप्ति हुआ, वो दोनों को मिलाते हैं तो पता चलता है कि कितना घाटा बजट है। अगला सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है दोस्तों? सही जवाब रहेगा वाशिंगटन में, जो अमेरिका में स्थित है। अगला सवाल, भारत के उपराष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? सही जवाब रहेगा दोस्तों राष्ट्रपति इसको दिलाता है शपथ। अगला सवाल है, संविधान निर्मात्री परिषद के संवैधानिक परामर्शदाता कौन माना जाता है? सही जवाब रहेगा बी एन राव। अगला सवाल, लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त सत्र को कौन संबोधित करता है? सही जवाब रहेगा इस सत्र को संबोधित राष्ट्रपति करता है। खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पर स्थित है? सही जवाब रहेगा रोम में स्थित है। अगला सवाल है, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा के कुल कितने सदस्य हैं? सही जवाब रहेगा तीन सौ नब्बे। अगला सवाल है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? संविधान के अनुच्छेद 19 के भाग एक के भीतर। अगला सवाल है, वर्ष 1942 में किस योजना के तहत ये स्वीकार किया गया है कि भारत में एक निर्वाचन संविधान सभा का गठन होगा जो युद्ध प्रांत संविधान का निर्माण करेगी? इसका सही जवाब रहेगा ये योजना दोस्तों क्रिप्स मिशन के तहत की गई है। अगला सवाल, भारत में सर्वप्रथम बैंकों का राष्ट्रीयकरण 19 जुलाई उन्नीस सौ उनसत्तर को किया गया था। उस समय बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। जब कितने बैंकों का किया गया था? चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। अगला सवाल है, किसने पहली बार राजनीतिक समानता एवं सूत्रों प्रस्तुत किया गया है? एक व्यक्ति एक मत, सही जवाब होगा बेंथम। अगला सवाल है, जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन कब किया गया था? सही जवाब रहेगा सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को अंतरिम सरकार का गठन किया गया था। अगला सवाल है, योजना आयोग कब बनाई गई थी? सही जवाब रहेगा 1950 ईस्वी में। अगला सवाल है, राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्था कहाँ पर स्थित है? सही जवाब रहेगा जयपुर में ये संस्था स्थापित की गई है। रक्त संबंधी समाज को जन्म देता है और कालांतर में स-, आ, समाज राज्यों को, ये कथन है, ये कथन दोस्तों है मिकाइवर का है। अगला सवाल है, वर्ष 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा का गठन की मांग की गई थी? सही जवाब रहेगा जवाहरलाल नेहरू ने इसकी मांग की गई थी। अगला सवाल है, लोकसभा की अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? सही जवाब रहेगा पाँच सौ बावन अधिक से अधिकतम हो सकती है। अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सपोर्ट करें।
और सपोर्ट करने वाले व्यक्तियों को धन्यवाद। अगला सवाल है, स्वच्छ भारत अभियान कब प्रारंभ किया गया था? 2 अक्टूबर 2014 को। अगला सवाल है, किस व्यक्ति ने वर्ष 1922 में ये मांग की कि भारत में संवैधानिक संरचना हेतु गोल में सम्मेलन बुलाया जाना चाहिए? सही जवाब रहेगा मोतीलाल नेहरू। अगला सवाल है, अवसर की समानता को संसाधनों की समानता के रूप में प्रस्तुत किया जाएगा। यह कथन दोस्तों डार्किन का था। राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचन मंडल का सदस्य कौन होता है? सही जवाब रहेगा राज्यसभा, लोकसभा, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सभी सदस्य होंगे। अगला सवाल है, भारत में समस्त कार्यपालिका शक्तियां किसके पास निहित होती है? सही जवाब रहेगा राष्ट्रपति के पास ये शक्तियां निहित होती है। संयुक्त राष्ट्र दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? सही जवाब आपका रहेगा 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस का मनाया जाता है। उपराज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? सही जवाब होगा राष्ट्रपति दोस्तों उपराज्यपाल की भी नियुक्ति करता है। नई व्यवस्था के तहत किस केंद्र शासित राज्यों में विधानसभा के निर्वाचन राज्य को राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में शामिल करता है? सही जवाब रहेगा दिल्ली और पांडिचेरी क्षेत्र को। राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? नरगिस दत्त। अगला सवाल है, दो बार उपराष्ट्रपति तथा एक बार राष्ट्रपति बनने वाला शख्स का क्या नाम है? सही जवाब रहेगा डॉक्टर एच राधाकृष्णन। अगला सवाल है, जटिल समानता का विचार दिया गया था। सही जवाब होगा वाल्जर। इंटरनेशनल कम्युनिटी यूनियन या यूनियन का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पर स्थित है? सही जवाब रहेगा जिनेवा में। भारत का संविधान में किस अधिनियम के ढांचे को स्वीकार किया गया था? भारतीय शासन अधिनियम 1935। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? सही जवाब रहेगा प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। भारत का संविधान या भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया कि भारत का राष्ट्राध्यक्ष हैं? सही जवाब रहेगा अनुच्छेद बावन। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद को मौलिक कर्तव्य में जोड़ा गया? सही जवाब रहेगा अनुच्छेद इक्यावन ए में। प्रथम लोकसभा का अध्यक्ष कौन है? सही जवाब रहेगा G V Mavalankar. Spirit of laws पुस्तक के लेखक कौन है? सही जवाब रहेगा मोंटेस्क्यू। भारत का प्रथम ग्रामीण बैंक की स्थापना कब की गई थी? सही जवाब 2 अक्टूबर उन्नीस को। भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर लगातार दो बार कौन रहा था? सही जवाब रहेगा एच डॉक्टर एस राधाकृष्णन। पंचायती राज से संबंधित विषय किसके अंतर्गत आते हैं? सही जवाब रहेगा राज्य सूची के अंतर्गत। सेवा क्षेत्र अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र को कहा जाता है? दोस्तों तृतीय क्षेत्र यानी तीसरा क्षेत्र को कहा जाता है। भारत में उत्थान के लिए जन चेतना जगाने हेतु किस लंदन में में लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Channel subscribe, like, share, follow, comment सब कुछ करिए, साथ ही हमारे चैनल को सपोर्ट करिएगा।